हेलो my dear student, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel study with Rathore में। आज फ्रेंड्स मैं आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ, भारत रत्न, Bharat Ratna Award. आप लोगों ने देखा होगा हमारे भारत में सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो दिया जाता है वो भारत रत्न है, जो राष्ट्रपति के द्वारा प्रोवाइड कराया जाता है। और यह अनेक कामों में जैसे समाज सेवा, अच्छे कार्य, साइंस, विज्ञान, अर्थशास्त्र, अन्य बहुत सारे काम हैं जिनमें अच्छा करने पे, मानवीय व्यवहार करने पर ये उपहार दिया जाता है। और मैं बता दूं फ्रेंड्स, ये साल में तीन बार ही दिया जाता है। और मैंने कई बार देखा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में, चाहे वो SSC हो, चाहे वो बैंक हो, चाहे वो B.E.O, बेसिक शिक्षा अधिकारी हो, सुपर टेट हो, टेट हो, यूपी टेट हो, अदरवाइज और भी सारी कंपटीशन क्लासेस हैं। आप लोगों ने देखा होगा कहीं ना कहीं हमें एक या दो क्वेश्चन मिलता ही मिलता है इन टॉपिक से अक्सर। तो फ्रेंड्स हम इन्हें हल्के में नहीं ले सकते, छोड़ नहीं सकते। मैंने फ्रेंड्स वही क्वेश्चन इसमें लेके आया हूँ जो टॉप लेवल के हैं और जो अक्सर आपके एग्जाम पेपर्स में पूछे ही जाते हैं। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं, सीधे टॉपिक पर चलते हैं। और फ्रेंड्स अगर मैं ये नहीं कहूँगा कि आप वीडियो लाइक ज़रूर करें, आप तभी करना जब आपको वीडियो अच्छा लगे, आपके काम में आए। तो प्लीज़ डियर फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लगे तो please like and subscribe and share comment. चलिए पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं फ्रेंड्स। क्या कह रहा है, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण या पद्मश्री? तो मैं बता दूं भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान आपका नंबर एक पे आता है आपका भारत रत्न। अगर इसके बाद कोई सम्मान देखा जाता है तो पद्म विभूषण है दूसरे नंबर पे, और पद्म भूषण तीसरे नंबर पे आता है, पद्मश्री आपका चौथे नंबर पे आता है। ओके डियर फ्रेंड्स, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है भारत रत्न का पुरस्कार स्थापना कब हुई थी? 1950, बावन, चौवन, छप्पन में बताइए। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में हमारे भारत के राष्ट्रपति मिस्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने ये स्टार्ट किया था उन्नीस सौ चौवन में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक वर्ष में अधिकतम कितने भारत व्यक्तियों को भारत रत्न दिया जा सकता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर दो, एक, तीन या चार, फटाफट कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। इसका आंसर कितना होगा फ्रेंड्स? तीन। अधिकतम तीन पुरस्कार भारत रत्न के एक साल में दिए जा सकते हैं। नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन कह रहा है भारत का डिजाइन किस पेड़ के पत्ते के आकार का है? बरगद के, नीम के, केले के या पीपल के? बताइए फ्रेंड्स। तो इसका आंसर होगा आपका फ्रेंड्स पीपल के पत्ते पर। आपने देखा होगा पीपल का पत्ता होता है ब्लैक कलर का होता है, लगभग थर्टी फाइव एम एम व्यास का ये पत्ता होता है, इस टाइप का होता है, और ये स्वर्ण पदक होता है। ओके फ्रेंड्स, और यह सफ़ेद फीते में इसे पहनाया जाता है। इसके आगे आपका सूर्य होता है, सूर्य के नीचे भारत रत्न लिखा होता है, पीछे आपका अशोक स्तंभ बना होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत रत्न मेडल को किस रंग के फीते में डालकर पहनाया जाता है? सफ़ेद, लाल, काला, नीला। तो बताइए फ्रेंड्स, मैंने भी बताया आपको, सफ़ेद रंग के फीते में डालकर इसे पहनाया जाता है। नेक्स्ट कह रहा है भारत रत्न किसके द्वारा दिया जाता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, न्यायाधीश। फटाफट इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए। इसका आंसर फ्रेंड्स क्या होगा? राष्ट्रपति जी के द्वारा यह दिया जाता है। भारत रत्न पाने वाले व्यक्तियों की धनराशि कितनी होती है? मैं बता दूं फ्रेंड्स, आप लोगों ने देखा होगा जैसे आपके बहुत सारे पुरस्कार हैं जिनमें एक प्राइज़ राशि होती है, जैसे पाँच लाख, छः लाख, सात लाख, इस तरीके से राशि दी जाती है। दादा साहब फाल्के पुरस्कार, अदरवाइज बहुत सारे पुरस्कार हैं, इंदिरा गांधी पुरस्कार आपका होता है। इनमें सब में क्या होता है, आपको एक प्राइज़ राशि दी जाती है, लेकिन आपको भारत रत्न में ऐसा कुछ नहीं दिया जाता। ना तो पाँच, छः, सात इनमें कुछ नहीं होता, इनमें से कोई नहीं। मैं बता दूं फ्रेंड्स, इनमें न देते हुए भी बहुत कुछ दे दिया जाता है। अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि भारत मतलब भारत रत्न प्राप्त करने वाले व्यक्ति को क्या दिया जाता है, क्या सम्मान होता है, तो मैं बता दूं फ्रेंड्स, थोड़ा सा समय लगेगा, ये सुनिएगा ध्यान से। नंबर एक, सबसे पहले सुविधाएं दी जाती हैं जीवन भर, इनके इनकम टैक्स नहीं देना पड़ता। सबसे पहली बात, इनकम टैक्स इन्हें बिल्कुल भी नहीं देना पड़ता, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट, जीवन भर की बात है। दूसरा है, संसद में आपका बैठक में भाग लेने की अनुमति होती है, यानी ये संसद में भाग जब चाहे तब ले सकते हैं। नेक्स्ट, अगला आपका इसका होता है जीवन भर भारत में एयर इंडिया, यानी कि एयरफोर्स, यानी कि आपका एयरप्लेन, आपका RAILWAY, आपका बस वगैरह, ठीक है, इनमें फ्री सर्विस वो भी प्रथम श्रेणी की दी जाती है। नेक्स्ट, कैबिनेट रैंक के बराबर की योग्यता मिलती है। अगर ये कैबिनेट में जैसे कोई प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, अगर उसमें कोई भी बैठे हुए तो उन्हें बराबर का दर्जा दिया जाता है। नेक्स्ट आपका होता है देश के अंदर किसी भी राज्य में यात्रा के दौरान राज्य सरकार द्वारा उन्हें गेस्ट, स्टेट गेस्ट के मतलब इसमें इन्हें वो दिया जाता है, स्टेट गेस्ट गेस्ट की सुविधाएं दी जाती है। अगर मान लीजिए किसी राज्य के दौरे पर जाएं तो उस राज्य के मुख्यमंत्री उनके लिए सारी सुख सुविधाएं प्रोवाइड कराएंगे, यानी वीवीआईपी के बराबर का दर्जा दिया जाता है। नेक्स्ट, इनके एक और दी जाती है विदेश यात्रा के दौरान, अगर ये मान लीजिए फॉरेन कंट्री में जा रहे हैं, फॉरेन कंट्री में, तो इनके लिए भारतीय दूतावास उन्हें हर संभव सुविधा प्रदान की जाती है। यानी कहने का मतलब है इन्हें एक तरीके से वीवीआईपी की श्रेणी में रखा जाता है, बशर्ते इन्हें इस पुरस्कार में कोई राशि नहीं दी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट फ्रेंड, अगला क्वेश्चन को चलते हैं। भारत रत्न वापसी की घटना किससे संबंधित है? रविशंकर, लता मंगेशकर, मदन मोहन मालवीय, सुभाष चंद्र बोस। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको याद होगा सुभाष चंद्र बोस को ये जवाहरलाल नेहरू जी ने देने की घोषणा की थी, यानी कि इनसे कहा था, कहा गया था कि इनके परिवार को भी मतलब इसमें सम्मानित किया जाए। लेकिन 18 अगस्त इनका जन्म, सॉरी 18 अगस्त की घटना है 1945 में। फ्रेंड्स, ये कहा जाता है कि ये मरे नहीं, इनके परिवार ने इसका विरोध किया था और इसे लेने से मना कर दिया था। ऐसा इसलिए था क्योंकि 18 अगस्त 1945 को ताइवान की वायुसेना, वायु सीमा में कथित विमान हादसे में उनकी मौत हो गई थी। लेकिन ताइवान सरकार ने भी कहा कि ताइवान में 1945 में कोई विमान हादसा हुआ ही नहीं है, हुआ ही नहीं है। तो फिर इसमें ये विवादास्पद हो गया कि जब घटना हुई नहीं तब भी इनका कहा जा रहा है कि ये मरे हैं। तो उनके परिवार ने ये कहा था कि किसी मृत व्यक्ति, मतलब किसी जीवित व्यक्ति को मृत घोषित करके उसे पुरस्कार देना असहनीय है, मतलब गलत है, हम इसे पुरस्कार को लेने से इनकार करते हैं। तो मतलब सुभाष चंद्र बोस का परिवार आज भी ये मानता है कि वो जिंदा है और वो किसी न किसी दिन जरूर दिखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो सुभाष चंद्र बोस जो हैं वो उन्हें भारत रत्न की वापसी कर दी गई थी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कह रहा है उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न पुरस्कार किसे दिया गया था? चक्रवर्ती राजगोपाल, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, चंद्रशेखर वेंकटरमन या सबको? यानी फ्रेंड्स मैं बता दूं आपको उन्नीस सौ चौवन में इन सभी को दिया गया था। सबसे पहला दिया गया था चंद्र, चंद्रशेखर वेंकटरमन, सी वी रमन, सी वी रमन, जो कि विज्ञान में काफ़ी इन्होंने प्रकाश संबंधी घटनाओं के बारे में उजागर किया है इसे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, प्रथम भारतीय महिला जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया है, लता मंगेशकर, सरोजिनी नायडू, इंदिरा गांधी या मदर टेरेसा? तो प्रथम भारतीय महिला थी फ्रेंड्स इंदिरा गांधी, जिन्हें उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत रत्न से नवाजा गया था। ठीक है, समाज सेवा के लिए इन्होंने समाज सेवा काफ़ी की। भारत के प्रधानमंत्री कौन है जिन्हें भारत रत्न पुरस्कार दिया गया है? जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, राजीव गांधी, मोरारजी देसाई। बताइए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या होगा? तो जवाहरलाल नेहरू को ये पुरस्कार दिया गया था सन उन्नीस सौ पचपन में, जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन क्या रहा है, पहली बार मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार किसे दिया गया? जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, राजीव गांधी या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ the above. तो कह रहा है लाल बहादुर शास्त्री जी को मिला था फ्रेंड्स, ये मिला था उन्नीस सौ छियासठ को, याद रखिएगा मरणोपरांत नहीं दिया गया था। कब दिया गया था? मरणोपरांत, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कह रहा है भारत के पहले किस खिलाड़ी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया? मेजर ध्यानचंद, विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर, मोरारजी देसाई। तो सचिन तेंदुलकर को फ्रेंड्स इन्होंने, अम, सोलह नवंबर दो हज़ार तीन को, दो हज़ार तेरह को सॉरी, इन्होंने क्या लिया था? संन्यास लिया था क्रिकेट से, और इन्होंने भारत के स-, मतलब क्रिकेट से यानी खेल संबंधित काफ़ी कुछ किया था। तो इन्हें चार फरवरी दो हज़ार चौदह को हमारे प्रणब मुखर्जी राष्ट्रपति यानी कि पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं, उन्होंने उनके द्वारा सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। बहुत अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत रत्न पाने वाले प्रथम विदेशी व्यक्ति कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। खान अब्दुल गफ्फार खान, नेल्सन मंडेला, राजीव गांधी, मोरारजी देसाई। तो फ्रेंड्स इसका आंसर क्या होगा? खान अब्दुल गफ्फार खान प्रथम विदेशी ऐसे थे, और ये बता दूं कि ये पाकिस्तानी थे, ठीक है, इन्हें सबसे पहले भारत रत्न से नवाजा गया था। याद रखिएगा क्वेश्चन फ्रेंड्स बहुत अच्छा है। और मैं बता दूं इन्हें, इन्हें सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। अक्सर क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि सीमांत गांधी के नाम से किसे पुकारा जाता था? तो खान खान अब्दुल गफ्फार खान। इन्हें बादशाह खान के नाम से भी जानते हैं, बादशाह खान खान के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट, और मैं बता दूं उन्नीस सौ नब्बे में इन्होंने रंग भेद पर, रंग भेद पर मतलब पहले हमारे भारत में जानते नहीं कि मतलब ये काला ये गोरा ये काफ़ी मतलब आ, मानते थे इस बात को, तो इन्होंने इस विरोध को मतलब इसका विरोध किया और इसे ख़त्म किया। तो उन्नीस सौ नब्बे में इन्हें भारत रत्न से नवाजा गया था। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। वर्ष दो हज़ार उन्नीस में भारत रत्न से किस किन व्यक्तियों को सम्मानित किया गया? प्रणब मुखर्जी, नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका, इन सभी को। तो बता दूं दो हज़ार उन्नीस में भारत रत्न से इन तीनों व्यक्तियों को नवाजा गया, जिसमें प्रणब मुखर्जी जीवित व्यक्ति थे, बाकी दोनों मृत, यानी कि सॉरी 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 ध्यान नहीं दिया, इन तीनों को दिया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कह रहा है भारत रत्न पाने वाला पहला संगीतकार कौन था? गोपालाचारी, लता मंगेशकर, उषमा उषा मंगेशकर या एम एस सुब्बालक्ष्मी? तो एम एस सुब्बालक्ष्मी पहली ऐसी संगीतकार है जिन्हें भारत रत्न से नवाजा गया है। किसको भारत रत्न और निशाने पाकिस्तान दोनों अवार्ड मिले? जैसे हम लोग जानते हैं फ्रेंड्स, भारत में सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न, इसी प्रकार पाकिस्तान में निशाने पाकिस्तान होता है। ठीक है, यानी वहाँ का भी एक तरीके से रत्न होता है, नंबर वन सर्वोच्च सम्मान होता है उनका। ठीक है, तो ऐसा कौन व्यक्ति जिन्हें दोनों पुरस्कारों से नवाजा गया, यानी ऐसा पहला व्यक्ति है जिसे दो देशों का सर्वोच्च सम्मान मिला हुआ है। मोरारी जी देसाई, इनमें से कोई नहीं, गोपी चंद नारंग या नीरजा। तो मोरारी जी देसाई ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें दोनों तरफ से भारत रत्न और निशान पाकिस्तान दिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, और ये 1990 में दिया गया था। एनी डाउट, कोई क्वेश्चन? आगे बढ़े, नेक्स्ट आगे देखते हैं फ्रेंड्स, भारत रत्न से किस उद्योगपति को सम्मानित किया गया था? धीरूभाई अंबानी, घनश्याम बिरला, जगमोहन डालमिया या जे आर डो टाटा? तो मैं बता दूं जे आर डी टाटा जो व्यक्ति थे, इन्हें सन 1955 में पचपन में और भारत रत्न से निस्वार्थ मानवीय प्रयासों पर दिया गया था। उन्नीस सौ मतलब बानवे में तो इन्हें भारत रत्न मिला था फ्रेंड्स, और बता दूं 1955 में इन्हें पद्म विभूषण यानी कि भारत के द्वितीय सम्मान से भी नवाजा गया है। यानी फिर से सुन लीजिएगा, 1955 में पद्म विभूषण और उन्नीस सौ बानवे में भारत रत्न मिला हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कौन है व्यक्ति, जे आर डो टाटा टाटा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए कुछ यही समाप्त होती है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please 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 like and subscribe and share. जय हिंद, जय माता दी।